हेलो दोस्तों, जैसे कि आप सबको पता है कि मैं अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से शिक्षा और रोजगार से जुड़ी पल पल की अपडेट देते रहता हूं। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं कि BIT college of commerce science management and arts के अंतर्गत जो शिक्षक के विभिन्न पदों पर रिक्तियां जारी की गई है, सहायक प्राध्यापकों के विभिन्न पदों पर रिक्तियां बीआईसी कॉलेज में जारी की गई है। दोस्तों देखिए दोस्तों, विश्वविद्यालय परिनियम 28 के अंतर्गत विज्ञापन हेतु प्रारूप दिया गया है। इसमें बहुत सारे पदों पर रिक्तियां निकाली गई है, जिसमें आपका प्रिंसिपल के एक पद स्वीकृत किए गए हैं। दोस्तों यदि हम प्रिंसिपल के इस पद के लिए योग्यता की बात करें तो 55% अंकों के साथ मास्टर डिग्री होना चाहिए, साथ ही साथ पीएचडी की भी डिग्री होना चाहिए एवं इसके साथ साथ दोस्तों 15 साल का अनुभव होना चाहिए प्रिंसिपल के पद के लिए विश्वविद्यालय परिनियम 28 के अंतर्गत। इसके अलावा दोस्तों आपका देखिए asst professor के 5 पद स्वीकृत किए गए हैं, जिसमें कॉमर्स के पद शामिल है दोस्तों, अर्थात asst professor कॉमर्स के 5 पद स्वीकृत किए गए हैं। इसके लिए यदि हम क्वालिफिकेशन की बात करें तो गुड एकेडमिक रिकॉर्ड विद कम से कम 55% अंकों के साथ स्नातकोत्तर की परीक्षा होना चाहिए। साथ ही साथ दोस्तों नेट, सेट या पीएचडी की परीक्षा भी उत्तीर्ण होना चाहिए। उसी प्रकार से दोस्तों आपका asst professor हिंदी के 2 पद स्वीकृत किए गए हैं। इसके लिए भी हम क्वालिफिकेशन की बात करें दोस्तों तो इसके लिए भी 55% अंकों के साथ स्नातकोत्तर होना चाहिए, साथ ही साथ नेट, सेट या पीएचडी की परीक्षा भी उत्तीर्ण होना चाहिए। क्वालिफिकेशन यूजीसी रेगुलेशन 2018 के अंतर्गत होना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों आपका asst professor में अंग्रेजी के एक पद स्वीकृत है, इसके लिए भी 55% अंकों के साथ स्नातकोत्तर की परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए, साथ ही साथ नेट, सेट या पीएचडी भी उत्तीर्ण होना चाहिए। asst professor में सोशियोलॉजी के भी एक पद स्वीकृत हैं। इसके लिए भी हम क्वालिफिकेशन की बात करें दोस्तों तो 55% अंकों के साथ स्नातकोत्तर की परीक्षा उत्तीर्ण हो, साथ ही साथ नेट, सेट या पीएचडी उत्तीर्ण होना चाहिए। अर्थात दोस्तों asst professor में कॉमर्स, हिंदी, इंग्लिश और सोशियोलॉजी के पद स्वीकृत किए गए हैं। इन तमाम पदों के लिए योग्यता स्नातकोत्तर, स्नातकोत्तर और आ, कहना चाहिए आपका पीएचडी या नेट सेट की परीक्षा उत्तीर्ण हो। इसके अलावा दोस्तों निम्न श्रेणी के जो लिपिक है, lower division जो क्लर्क बोलते हैं जिसको हम अंग्रेजी में, तो lower division clerk या निम्न श्रेणी के लिपिक के 2 पद स्वीकृत किए गए हैं। इसके लिए क्वालिफिकेशन की मैं बात करूं तो मान्य मान्यता प्राप्त शिक्षा मंडल से कक्षा 12वीं की परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए या पुराना हायर सेकेंडरी की परीक्षा उत्तीर्ण के साथ मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से किसी भी विषय में स्नातक प्रथम वर्ष की परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए दोस्तों। इसके अलावा मान्यता प्राप्त संस्था से डाटा एंट्री ऑपरेटर में एक वर्षीय प्रोग्रामिंग डिप्लोमा होना चाहिए, अर्थात कंप्यूटर ऑपरेटर का एक वर्षीय डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए। इसके अलावा कंप्यूटर में हिंदी टाइपिंग का 5000 डिप्रेशन प्रति घंटा की गति से आपकी परीक्षा ली जाएगी दोस्तों। अर्थात ये क्वालिटी आपके पास है तो आप lower division clerk के इन पदों के लिए आवेदन कर पाएंगे। तो बहुत ही अच्छा अवसर है दोस्तों, यदि आप तमाम योग्यता आपके पास मौजूद हैं तो आप आवेदन कर पाएंगे। देखिए, एप्लीकेशन should be submitted. यदि आप एप्लीकेशन सबमिट करना चाहते हैं दोस्तों तो आपके पास तो निम्न दस्तावेज होनी चाहिए, जिसके अंतर्गत रिज्यूम होना चाहिए, ऑल the देखिए सभी प्रकार के जो डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए, रिज्यूम होना चाहिए जिसमें पूरा जो पता हो। साथ ही साथ दोस्तों इसमें टेलीफोन नंबर, दूरभाष नंबर, तमाम जो जानकारियां हैं मौजूद होनी चाहिए। Application should be submitted either by post. Application जो है यह विज्ञापन जारी होने के पंद्रह दिन के अंदर आप आवेदन पत्र भेज सकते हैं। यह राष्ट्रीय स्तर के समाचार पत्र में प्रकाशित किया जाना अनिवार्य, अर्थात इस जो प्रारूप को, विज्ञापन के प्रारूप को राष्ट्रीय जो स्तर के समाचार पत्र है उसमें भी प्रकाशित किया गया है दोस्तों। और यह विश्वविद्यालय के वेबसाइट में भी उपलब्ध कर दिया गया है, वहाँ से भी आप इसको डाउनलोड कर पाएंगे। तो बहुत ही अच्छा अवसर है दोस्तों। यदि हम इनके डेट की बात करें तो 2 मई 2022 को यह प्रकाशित किया गया है। तो कहा गया दोस्तों 2 मई से आप कम से कम 15 दिवस के अंदर अर्थात 17 मई तक आप आवेदन कर सकते हैं। तो आवेदन की जो तिथि है 17 मई है मान के चलिए, क्योंकि विज्ञापन जारी होने के 15 दिवस के अंदर आप आवेदन पत्र तमाम रिज्यूम योग्यताओं के साथ जमा कर सकते हैं। ऐसे ही नई नई नौकरियों के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।